Hello dosto, JyotiIndianRasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपको बताएंगे कि बिहारी स्टाइल से sarso ka saag kaise bnate hai. सरसों का साग बनाने के लिए हमने छोटा छोटा पत्तियों वाला sarso ka saag ले लिए हैं और इसे अच्छी तरह धो लिए हैं। हम सरसों के साग बनाने के लिए यहाँ पर हम कुकर के इस्तेमाल कर रहे हैं। आप कढ़ाई में भी बना सकते हैं, इसलिए हमने कुकर चढ़ा दिए और उसमें दो चम्मच सरसों का तेल डाल दिए और थोड़ा सा पीला सरसों भी डाल देंगे और उसको हम चटकने देंगे। और उसमें चार से पाँच हरा मिर्च डाल देंगे और थोड़ा सा हींग डाल देंगे। अब हमारा तेल से बहुत ही बढ़िया खुशबू आ रहा है। इसमें sarso ka saag डाल देंगे और स्वाद के अनुसार हम नमक डाल देंगे। अब नमक डालने के बाद उसको हम अच्छे से चला लेंगे और ढककर दो से तीन सीटी लगा देंगे मीडियम फ्लेम पर। अब तीन सीटी हमारा लग चुका है। अब इंडक्शन बंद कर देंगे और कुकर को ठंडा होने देंगे। अब कुकर हमारा ठंडा हो चुका है। देखिए हमारा साग कितना अच्छा सा गल चुका है। अब साग में जितना भी पानी छोड़ दिया है उसको हम सुखा लेंगे। अब साग से हमारा सारा पानी सूख चुका है। अब इंडक्शन को बंद करके साग को ठंडा होने देंगे। अब साग हमारा ठंडा हो चुका है, उसको हम मिक्सी जार में पीस लेंगे। छीला हुआ हमने लहसुन के कलियाँ लिए हैं और उसको हम पहले पीस लेंगे। अब हम उसी में साग डालकर भी पीस लेंगे।
अब हमारा साग बनकर तैयार हो चुका है। आप इसे रोटी के भी साथ खा सकते हैं, आप चावल के भी साथ खा सकते हैं। अगर हमारा साग बनाने का यह तरीका अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.